So sir is very overwhelmed and he वैसे भी वो कम एक्सप्रेस करते हैं, जीवन भर में वो कम शब्दों वाले इंसान रहे हैं, बट स्वाभाविक उनकी आंखों में आंसू थे और इस चीज़ की संतुष्टि और खुशी दोनों है कि उन्होंने अपना पूरा जीवन देश की सेवा में लगाया है और मैं मानती हूँ कि उनके जीवन के इस पड़ाव पर इस तरह के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा जाना बहुत बड़ी बात है और हम लोग बहुत खुश हैं इसके लिए।
जी, जब राम मंदिर की बात आती है तो आडवाणी जी का नाम साथ में लिया जाता है कि जर्नी ही स्टार्ट उनके थ्रू हुई थी। तो जब राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठान हुई, इनको इनविटेशन आया, तो उस टाइम पे क्या एक्सप्रेशन थे? Because उस टाइम पे इनका पब्लिक के लिए।
बहुत खुश थे। उन्होंने एक स्टेटमेंट भी उस समय दिया था, वो बहुत खुश थे। स्वाभाविक है कि उनके जीवन का एक ऐसा सपना जिसके लिए उन्होंने का, काफ़ी समय से संघर्ष भी किया, उसमें मेहनत भी की, वो सपना पूरा हुआ तो इसके लिए वो बहुत खुश हैं।
जी, अभी जब पीएम की बातचीत हुई, पीएम ने खुद ट्वीट करके बताया कि मेरी बातचीत हुई है आडवाणी जी से, तो उस टाइम पर क्या बातें हो रही थी?
वो बहुत बहुत भाव विभोर हैं, सुबह से आंखों में आंसू है, जो अक्सर उनकी आ, उनकी उनका व्यक्तित्व इस तरह का है कि कोई उनकी प्रेज करता है तो उनके स्वाभाविक आंसू आ जाते हैं आंखों में। दूसरे टाइम जब आते हैं तब वो तिरंगे को सलाम करते हैं।
जी,
ये दो समय में या उनकी कोई ज़्यादा प्रशंसा करे तब आते हैं या फिर देश से कुछ लेने देने वाली बात हो तब आते हैं। तो he is very over overwhelmed and he wants to thank Uh, the Prime Minister Shrimati and Shrimati Draupadi Murmu and more importantly the people of the country, and he feels very satisfied and gratified at this stage of his life.
अगर अपने रिजीम में वो किसी को याद करते इस टाइम में जो उनके साथ में थे, तो उस बारे में कुछ पहले का?
उन्होंने मैं, मैंने जब बात करी तो दीनदयाल जी, अटल जी और अगर निजी जीवन में देखा जाए तो माँ को बहुत याद करते हैं। My mother was a great source of strength and support to him. न केवल राजनीतिक जीवन में, पारिवारिक तो था ही, राजनीतिक जीवन में हर समय उनके साथ रहती थी। तो जब से माँ गई दो हज़ार सोलह से, तब से I have tried to fill in that gap, but of course माँ वाज माँ।